हेलो एबरीवन असलाम हो अलेकुम कैसे हो आप लोग आशा करता हूं कि आप लोग अच्छा होंगे खुश होंगे तो दोस्तों एक नई वीडियो में आप लोग का फिर से स्वागत है आज है 24 जन्वरी और अभी मैं अपने काम पर पिसा चुका हूं हमारा काम शुरू हो कुछ भी पैनेंसियल की वज़े से मैं रिचार्ज नहीं करवा पारा था फिर मैंने रिचार्ज करवाया तो आप लोग के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं असा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे खुश होंगे तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पह आपको ऐसे में किस काम अई कौन सा काम कर रहा हूं तो concertो बिना देर के हुए मैं वीडियो स्टाट करता हूं और बताता हूं अपनी जर्णी के वारे में तो दोस्तों आपको पता है के अंदर भी है तो हमारी जर्णी शुरू होती है हमारे डेट बर्थ से जब मैं पैदा हुआ था 1995 हमारा डेट बर्थ है और उसके बाद हमारी चार साल पांच साल के बाद एस्कुलिंग शुरू हुई लास्ट में जो हमारी लाइफ का पहला स्टेश था 2012 इस वी जब मैंने मैट्रिक का एक्जाम दिया और अल्ला के फजलो करम से मैं फज डिविजन हुआ हमारा 78 परसेंट मार्क्स आया फिर हमने दो साल पढ़ाई करी इंटरमेडियट की फिर 2014 इस वी में हमने इंटरमेडियट किया उसके बाद हमारी स्कूलिंग जब खतम हो गई इंटरमेडियट में जब पास हो गया तो एक साल ब्रेक लेने के बाद मैं अपने कुछ क्या मैं बता हूँ हमारे जो बहनुई साहब है उनके सपोर्ट से और हमारे एक सिनियर जो हमारे कॉलेज के हैं उनका नाम मैं बताना चाहूंगा गुलाम सरवर भायजान उनकी मदद से मेरा एडमिशन अलफला यूनिवर्सिटी फरीदाबाद में हुआ जो की हरियाना में है उनने बीटिक करी तो हमारा एडमिशन 2015 में हुआ और मैं पास ओट 2019 में हुआ और हमारी उनिवर्सिटी के चिरही मैं कोई सभी पे सपोर्ट की वएसे मैं जो हमारी इंजिनिंग है एलेक्टिकल एंड इलेक्टोनिक्स इंजिनिंग से मैंने 80% माक्स हासिल किया और मैं वहां से पास आउट हुआ फिर उसके बाद जिनोंने हमारा एडमिशन के वक्त सपोर्ट किया था गुलाम सरवर भायजान उनके सपोर् राजधानी पावर लिमिटेड सरीता विहार के अंदर में कुछ दिन मैंने जॉब करी इंट्रेंसिप भी किया उसके बाद जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि ये 2020 में लॉगड़न हो गया जिस वज़े से मैं अपने घर पे आ गया था तो शायद उस वक्त में हमारा जो BACS का जो ये था वो खतम हो गया सफर वहीं पर फिर उसके बाद लॉगड़न में आप लोग को पता ही है सारी कमपनिया बंद हो चुकी थी काम नहीं हो रहे थे तो उस वक्त हम अपने घर पे ही मौजूद थे डर था दूसी लहर तीसी लहर आ रही थी तो इस वज़े से मै वापेश दिली नहीं जा पाया फिर मैंने अपने गाउं में ही सिक्षा के शेतर में कुछ करने का सोचा फिर हमने टीचिंग सुरू करी मैंने दो साल मैंने टीचिंग करी दो साल के अंदर हमारे पास कुछ बच्चे आये थे जो कि इंटरमीडियाट और मैट्रिक के सेंटेज भी अच्छा रहा सभी फर्च डिवीजन से पास हुए तो मैंने कुछने स्कूलिंग करी एक चीज और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जब मैंने अपने गाउं में टीचिंग सुरू किया था तो आपके अपने ही जो होते हैं वह कुछ आपको डी सारी लोग सामने तो नहीं बोलते थे लेकिन सब की बाते में सुनता था कहीं से बात भूम फिर के हमारे पास आती थी कि अरे इंजिनिंग करके बैठा हुआ है कोई काम नहीं मिल पा रहा है जॉब नहीं कर पा रहा है टीचिंग करके क्या करेगा बच्चों को पढ़ा के क् कि मेरे खवाह से कि हमारे अंदर जो नौलेज्ज है मैं जब तक घर बैठा हूँ या घर पे हूँ खुछ बच्चेको नौलेज आज़ा कुछ मैं उनको पढ़ा सकूँ क्योंकि हमारे गाउं में उस लिहाद से टीचर नहीं है, हमारे गाउं में टीचर की बहुत जादा कमी है, बिल्कुल छोटा सा गाउं है और जो टीचर पहले से हैं मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा किसी का वो उसने हमारे गाउं को बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ाया लेकिन ये चीज़ आप लोग को पता हो कि जो जिस एस्टेंडर का होता है वो अपने हद तक कोशिस करता है कि मैं बच्चों को अच्छी सिक्षा दूँ लेकिन आपको उस तरह से नहीं वो सिक्षा दे पाए खैर जहां तक भी उन्होंने हमारे गाउं को ले गया है मैं उनका सुक्र गुजारूं कि हमारे गाउं के जो फैमली हैं जो भी बड़े बुज़ूर्ग हैं सब को मोटिवेट किया और जो हमारे गाउं में कभी एस्कुल नहीं हुआ करता था कभी बिजली नहीं हुआ करती थी वो सारी चीज़े आज के डेट में हमारे गाउं में मुझूद हैं और हमारे गाउं के बच्चे अभी दरभंगा या फिर पटना या फिर दिली बहुत सारी जगा जाके पढ़ रहे हैं आगे बढ़ें उनको कभी दिक्कत नहों कभी परिशानी नहों और अच्छी पढ़ाई अच्छी सिक्चा होगी तभी तो वो आगे बढ़ेंगे तो इस मकसे से मैं स्कुलिंग शुरू करी थी टीचिंग शुरू करी थी लेकिन उस चीज़ को लोग ये ना सोचकर हमारे गाओं के या हमारे फैमली से ही कुछ लोग ऐसे थे जो हमारी खिचाई करते थे और उन्हें लगता था कि ये विरोजगार है इसके पास कोई काम नहीं है बहुत सारी बाते हुआ करती थी लेकिन उन लोग को मैं बता दूँ कि आज मैं सोधी के अंदर में हूँ और मैं अच्छे पोजीशन पे हूँ अच्छा काम भी कर रहा हूँ तो कभी भी किसी को देखके जलना नहीं चाहिए दोस्तों खुद में हिम्मत रखो खुद आगे बढ़ो मैं रात रात भर जगके मेहनत किया हूँ मैंने चार साल इंजनिंग करी इतने सारे सब्जेक्ट पढ़े इतने अच्छे परसेंटेज लाए फिर बाद में भी मैंने बहुत सारी मेहनत करी कुछ मैंने प्रप्रेशन भी करी लेकिन किसी करण बस नहीं रही उपानी के वज़े से थोरी सी मुश्किल हुई लेकिन आज मैं इस मुकाम पे हूँ सभी लोगों का Σुक्र गुजारों जिसने हमारा पैर भी खेंचाड या जिसने सपोर्ट किया सभी लोगों का मैं सुक्र गुजारों किसी को देख के जलन नहीं चाहिए, सब लोग आगे बढ़े, सब लोग अच्छी पोजिशन पर जाए, अपने माबाप का नाम रोसन करें, अपने भाईयों के लिए, अपनी बहन के लिए, एक सहारा बने, अपने माबाप के बुढ़ापे का सहारा बने, सभी लोग को मैं यह कहना चाहूंगा, हम कभी मत हो, किसी के भी कहने पर, किसी के भी पैर खचाई पर, आपकी अपने फैमिली के लोग, आपकी अपने भाई, आपके अपने चाचा-चाची, आपके अपने मामा, मामी, आपके अपने माबाप, कभी भी कोई भी दिमोटिवेट करे, तो आप खुद में आगे बढ़ वेट कभी नहों दोस्तों आपकी पढ़ाई आपका कैरियर यह आप पे खुद डिपेंड करता है ना कि आपके माबाब भाई बहन चाहता है चाची मामा मामा या गाउं के किसी भी रिष्टेदार तो आप अपने में एक सबर बांद करें और कुछ चीज़े आप अपने अंदर में छुपा के भी रखें तो कि आप अगर हर चीज़ खुले में रखेंगे suppose main market isn't so बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो packet seal होती है उसकी life बहुत ज़्यादा होती है यह लेकिन जो चीज़े खुली होती है ना उसकी life ज़्यादा नहीं होती है और जो चीज़ खुली होती है उसी पे मक्षी सबसे ज़्यादा बठती है तो अपने आपको हमेशा बंद करके रखें फिर इंशालला काम्यावी आपके हाथ जरूर लगेगी दोस्तों वीडियो में बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें उसके बाद जो साल अगला आया 2023 जो पीशे बीच चुका है उसके अगस्त महीने में हमारे बादे से मैं सौधी आ पाया है उन्होंने वो रास्ता दिखलाया है फिर हमारा इंटरव्यू हुआ वो इंटरव्यू क्वालिफाई होने के बाद फिर एस एलेक्टिकल एंगिर मैं सौधी आया क्योंकि जितने भी बंदे अभी बैठे हुए जो भी बिरोजगार है जो भी हमारे इंडिया पाकिस्तान बंग्लाज़िस नेपल जहां के भी हो उनको एक जर्या नहीं मिल पाता है जिस वज़े से वह सही जगा आनी पाते हैं या सही जगा उनका सेलेक्शन नहीं हो पाता है तो इसमें मैं आप लोग से बताना चाहाँ कि जो लोग साओधी के अंदर हैं या किसी भी कंट्री में तो उनका रिफ्रेंस होना बहुत ही जरूरी है अगर रिफ्रेंस हो तो फिर करना आपको यह इंटरव्यू करना आपको यह लेकिन एक जो इस्टेज मिलता है वह लाजिम बहुत सारे लोगों को नहीं मिल पाता है जिस वज़े से उनका बाहर काम नहीं हो पाता है क्योंकि हम सभी को पता है हमारे इंडिया में जितने एजेंट है एजेंट के चुंगल में जो फास गये फिर समझ लेकि उनका सिर्फ रुपिया बरबाद होना है तो अच्छी कंपनी बहुत कम ही है लेकिन दिली में भी और मुंबे में बहुत सारी एसी रेइस्टर्ड ऑफिस है जहां से आप अपना काम करवा सकते हो तो हमारा जर्नी यह था कि हमारे बानुई साब ने सपोर्ट किया फिर हमारे इंट्रिव्यू हुआ फिर मुंबे से हमारा जो आगे का प्रोसीजर था आगे का कांग था वह कंप्लीट हुआ फिर आखिरकार एक डेट जो था जिस दिन हमारी फ्लाइट हुई वह 16 अगस्त मैं कि चोदाइट को मुमबे पहुंच चुका था 15 अगस्त हमारा मुमबे में ही गुदरा क्योंकि 15 अगस्त हमारा राज्त्रिय पर वह तो उस दिन हमारी फ्लाइट नहीं होई 16 अगस्त को हमारी फ्लाइट कुई और मैं मुम्बे से डाइक्ट आगे जद्दा जद्दा आ मैं अपने एक उन्वटी के जो भी हमारा कैम्प है में वहां पहुंच पाया और इधर आने के बाद मुझे कभी ऐसा नहीं लाए कि मैं घर से बाहर हूं क्योंकि यहां हमारे जो इंडिया से हैं सारी सारे लोग भिहार से यूपी से पाकिस्तान से बंगला देश नेपल सारे लोग अपने घर से दूर हैं सब मिल्गिल के रहते हैं कभी हमें ऐसा महसुत नहीं हुआ कि मैं घर से दूर हूं तो यहां आने के बाद वैसी feeling नहीं आई हमें कि चलो एक home sickness type का होता है, वो हमें कभी ऐसा लगा नहीं, फिर जो यहां का procedure है, यहां आने के बाद आप किसी भी post के हैं, चाहे आप labor क्यों नहीं हो, technician क्यों नहीं हो, यहां आपको training करना पड़ेगा, और उस training का certificate issue होता है, वो certificate certificate होने के बाद ही आप काम कर सकते हैं, तो हमारा process by process पहले ही कामा बना है, फिर सारी चीज़ दीरे दीरे हुई, फिर हमारा जितना भी test था, हमारा जितना भी जो भी training था, वो complete हुआ, सारा certificate आ गया, और आज मैं as electrical engineer मैं अभी काम कर रहा हूं, और हमारे पास जो project है, उसमें साथे साथ सौ पोल के आसपास है, लापके दो तीन किलो मीटर अंदर गाउंड है, यानि कि ऑवरेड अंडर गाउंड दोनों मिला के हमें काम कर रहा है, करना परड़ा है, जो कि यह जल्दी फिनिस हो जाएगा एक दो मेने के अंदर, इसमें टोटल 48 transformer भी हमें रिलोकेट क करने हैं, तो अभी तक कि यह जर्नी हमारी मैं अभी परजेंट हूं, अभी काम कर रहा हूं, तो इस तरीके से दोस्तों मैं यहां तक पहुंच पाया, यह हमारी छोटी से जर्नी थी, तो इस जर्नी से मोटिवेट होकर मैं एक चीज़ आप लोग के लिए बोलना चाहूंग दोस्तों कि आप लोग का बच्पन जो है गरीवी में अभीता यह आपकी गलती नहीं, आपके माबापने कमा कर, खुद को भूका रखकर, खुद ना कपरे पहन कर आपको इस लाइक बनाया, पढ़ाया, लिखाया, अब जब आपके माता पीता का जब बुढ़ापा है, तो उनका बुढ़ापा गरीबी में ना कटे, इसके जिमेदार सिर्फ आप होंगे, मेरा यही मानना है कि दोस्तों मैं आगे बढ़ूं, अपनी फैमली और अपने माबाप का नाम रोशन करूं, अच्छे से काम करूं, आप लोग की दुआ की दरफास्त है, आप लोग दुआ म यह हमारा क्वाहिस है, दोस्तों यह कुछ चीज़े हमारी है, जो हमने आप लोग के साथ सेयर किया, तो हमारे चैनल में बने रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और धेर सारा प्यार दोस्तों हमें देते रहें, आप लोग काम का देखते ही हैं, मैं आपके लिए वीडियो लेके आता ही हूं कि अभी हमारे बंदे काम कर रहे हैं अभी लगबग आज दस गड़े हो चुके हैं एक लाइन से में अभी गड़े करवारो गड़े करवाने के बाद हमारा जो कंक्रीट हो मांग भाएंगे फिर पोल खरा करेंगे फिर आप लोग के लिए दिले कर मैं अपनी तरफ से एफर्ट किया और आज इस मुकाम पे हूँ इस जगह पे हूँ लेकिन मैं आप लोग से एक चीज़ करना चाहूँगा कि आप जिस फिल्ड में जायो आप अपना कंपिटिशन लेवल किसी फिल्ड में चेक करें कोई नो कोई बंदा आप से उपर जरूर होगा चाहे हैं कि आपने फिटनेस बिद्र के पढ़ाई की में चले जाएं किसी भी उमर के किसी पैदान पे चले जाएं हर जगह आप देखेंगे कि आप से कंपेटिशन में कोई नो कोई जरूर होगा तो यह मां समझे कि हम दुनिया में सबसे परफेक्ट हैं यह ऐसा कभ करें अपने घर का नाम रोसन करें खूब आगे बढ़ें एक मोटिवेशन हमारा आप लोग के लिए यह चोटी सी वीडियो आप लोग के लिए थी तो वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बिल आइकन को जरूर पेस्ट करें दोस्तों ताकि आ आज यह वीडियो में आप लोग के लिए लेकर आप आया हूं क्योंकि मैंने पहले ही वीडियो में बता दिया हमारे रिचाइस खतम हो चुका था तो दोस्तों वीडियो में बने रहे हैं और भाई को धेर सारा प्यार दे मैं एक एलेक्टिकल इंजिनियर के पोस्ट पे हू हो जाए कि या तो हमारे इंटरनेट की वज़े से या फिर किसी ऐसी साइट पर जाओं जहां इंटरनेट काम ने करता हो जिस वज़े से मैं वीडियो अप्लोड ना कर पाऊं बाकी अल्ला ने अगर हिफाज़त से रखा अच्छे से रहा तो मैं आप लोग के लिए वीडियो में दोस्तों मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर